इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 143 सबसेक्शन 1 के अंदर जो आपको Income Tax का नोटिस या फिर इंटीमेशन मिलता है तो कैसे मिलता है, कैसे download किया जाता है, उसका password क्या रहता है, प्लस कैसे आपको उसको रीड करना है और कैसे आपको उसके ऊपर रिस्पॉन्ड करना है। तो गाइस ये सारी जानकारी आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से बताना चाहूंगा, अगर आप लोग जो एक टैक्स कंसल्टेंट के माध्यम से जो है हेल्प लेना चाहते हैं, कंसल्टेंसी बुक करना चाहते हैं, आईटीआर फाइलिंग कराना चाहते हैं या इस टाइप के किसी भी नोटिस का रिस्पॉन्स करना चाहते हैं, तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ये 143 सबसेक्शन 1 के अंदर जो आपको बेसिकली इंटीमेशन मिलता है वो आखिर होता क्या है। तो देखिए, जब भी आप अपनी Income Tax रिटर्न यहाँ पे फाइल कर देते हो तो बैंगलोर के अंदर जो है Income Tax का एक सीपीसी सेंटर है जिसको सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर बोलते हैं। तो वो क्या करता है, पूरे ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी आईटीआर यहाँ पे सबमिट होती है उन सभी को प्रोसेस करता है और जैसे ही प्रोसेसिंग यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है तो उनकी तरफ से आपको एक इंटीमेशन का ईमेल मिलता है जो कि 143 सबसेक्शन 1 के अंदर इशू होता है। गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको ये जो इंटीमेशन लेटर है वो download कैसे करना है। तो जनरली ये होता है कि जब भी आपको ईमेल मिलता है तो उसी के अंदर अगर आप बॉटम में जाके देखेंगे तो आपको अटैचमेंट एज ए पीडीएफ मिल जाता है। लेकिन इस पीडीएफ के अंदर एक password डाला होता है, वो password सिंपली ये होता है कि आपका जो भी पैन नंबर है और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको स्मॉल कैरेक्टर के अंदर डालकर आपको कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए गाइस मान लीजिए आपका जो पैन नंबर है वो A B C D one two three four A करके है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो मान लीजिए ट्वेंटी जैन नाइनटीन एटी फाइव है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने पैन नंबर को जो स्मॉल के अंदर लिखना है और आपका जो फुल डेट ऑफ बर्थ है जैसे ट्वेंटी हो गया, जीरो वन हो गया, नाइनटीन एटी फाइव, उसको दोनों को मिला के आपको एक कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। वही बेसिकली आपको इस पीडीएफ को ओपन करने का password रहता है। इसके अलावा जो दूसरा तरीका है वो भी बड़ा ही सिंपल है। आपको अपने Income Tax पोर्टल के अंदर सिंपली यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद में आप ई फाइल वाले सेक्शन के अंदर जाओगे, व्यू फाइल रिटर्न्स, तो जो भी असेसमेंट ईयर है उसी के नीचे आपको download इंटीमेशन लेटर का सिंपली तरीके से टैब मिल जाता है। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपकी पीडीएफ वगैरह जो है download हो जाती है। अब गाइस ये जो पीडीएफ होती है आखिर उसके अंदर होता क्या है, तो देखिए मेनली उसके अंदर तीन कलर यहाँ पे मेंशन होते हैं, एक ग्रीन होता है, एक ब्लू होता है, एक रेड होता है। उसका मतलब क्या होता है चलिए जानते हैं। और इसके अंदर तीन टाइप की जो चीजें हैं जो वो आपके साथ होने वाली है। हो सकता है कोई भी डिमांड या रिफंड जनरेट ना हो, या फिर रिफंड आपका एस्टिमेट किया जा रहा है, या फिर गवर्नमेंट की तरफ से आपको डिमांड यहाँ पे नोटिस भेजा गया है। तो चलिए गाइस मैं यहाँ पे तीनों का सैंपल दिखाता हूँ। जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये एक मेरा पीडीएफ है जिसके अंदर आपको ग्रीन कलर देखने को मिलेगा और गाइस इसके अंदर लिखा होगा you have the refund for the assessment year तेईस सौ चौबीस और जो भी रिफंड का अमाउंट है वो यहाँ पे सिंपली तरीके से मेंशन होगा और रिफंड को जो है हिंदी के अंदर प्रतिदायी भी यहाँ पे कहा जाता है। अब चलिए गाइस बात करते हैं कि इस इंटीमेशन लेटर को आपको रीड कैसे करना है। तो आपको सिंपली इंग्लिश वाले सेक्शन के ऊपर आ जाना है। तो देखिए यहाँ पे आपको दो तरह से टेबल सिंपली तरीके से मिलने वाली है, as provided by the tax payer और as computed under section 143 subsection 1। तो देखिए इन दोनों टेबल के अंदर क्या होगा, ये वो वाला डेटा है जो आपने अपनी आईटीआर के अंदर सबमिट किया था और ये वो वाला डेटा है जो कि सीपीसी जो बैंगलोर टीम है उन्होंने यहाँ पे असेस कर रखा है और ये पूरा सिस्टम वाइज बेसिकली चलता है।
99% केस में अगर आपने जो भी आईटीआर यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अगर आपने सबमिट किए तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो फिगर्स होगा वो ऑटोमेटिकली सेकंड टेबल के साथ भी मैच होगा कि अगर स्टैंडर्ड डिडक्शन है तो यहाँ पे भी आपको सेम तरीके से मिल जाएगी। फिर नीचे आप जाके देखेंगे जो भी आपने डिडक्शन क्लेम की है वो भी यहाँ पे सारी अप्रूव हो रखी है। फिर लास्ट पे आपने जो भी रिफंड वगैरह जो है अप्लाई किया था और वो रिफंड भी यहाँ पे आप देख सकते हैं वो आपको यहाँ पे सिंपली तरीके से मिल चुका है। साथ में गाइस इसका इंटरेस्ट भी मिलता है रिफंड के ऊपर, वो भी सिंपली तरीके से यहाँ पे मेंशन होता है और फाइनल रिफंड अमाउंट आपका यहाँ पे मेंशन होता है। तो जो चीजें भी यहाँ पे ग्रीन के अंदर लिखी होती है इसका मतलब सिंपली तरीके से ये है कि ये अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर सिंपली यहाँ पे क्रेडिट होने वाला है। एक गाइस दूसरे टाइप के भी यहाँ पे इंटीमेशन लेटर होते हैं वो सिंपली आपको ब्लू कलर के अंदर मिलेंगे, जहां पे आपने कोई भी जो है टीडीएस का रिफंड वगैरह क्लेम नहीं कर रखा, सिंपली अपनी एक जो है निल की आईटीआर या तो सबमिट कर रखी है या टैक्स का पेमेंट वगैरह करके आईटीआर सबमिट कर रखी है। तो गाइस इसके अंदर आप देख सकते हो जो भी आपने डेटा यहाँ पे भरा होगा कंपेरिजन टेबल में आपको एग्जैक्ट वही दिखाने वाला है और नीचे सभी जगह आपको जीरो जीरो दिखाने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपने कोई भी जो है ना ही कोई टीडीएस का रिफंड क्लेम किया है, ना ही यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से कोई आपको जो है डिमांड वगैरह जनरेट हुई है। तो सिंपली तरीके से इस टाइप के लेटर के अंदर आपको ये लिखा हुआ मिलेगा your return has been the process, there is no payment due. और वहीं पे अगर मैं हिंदी की बात करूं तो यह लिखा हुआ मिलेगा कि कोई भी भुगतान यहाँ पे दे नहीं है। गाइस बात करते हैं सबसे खतरनाक वाले लेटर के बारे में जो कि रेड कलर के अंदर यार आपको मिलता है और उसके अंदर लिखा होता है you have the demand for the assessment year, और यहाँ पे आपको अमाउंट ऑफ द डिमांड का अमाउंट दिया होता है कि कितना डिमांड आपको यहाँ पे पे करना है। गाइस देखिए इसके अंदर क्या होता है, जो सिंपली तरीके से जो दो टेबल्स यहाँ पे दी गई होगी तो उनके अंदर कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको वेरिएशंस दिखने वाला है सिंपली तरीके से, यानी कि आपने जो अमाउंट यहाँ पे क्लेम किया था या आपने जो डेटा यहाँ पे फीड किया है वो यहाँ पे गवर्नमेंट ने सिंपली तरीके से रिजेक्ट कर दिया है। हो सकता है कहीं पे भी डिफरेंस आपको देखने को मिल जाए। एग्जाम्पल के लिए कि मान लीजिए आपने जो टीडीएस यहाँ पे क्लेम किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे चार लाख बीस हजार रुपये क्लेम किया हुआ है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से वो केवल तीन लाख पैंसठ हजार रुपये आ रहा है, या फिर आपका कोई इंटरेस्ट वगैरह लगने वाला था उसके अंदर आपका वेरिएशन आ रहा है, कोई आपने ऐसी डिडक्शन क्लेम की है जो यहाँ पे गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दी है, तो ऐसा अगर कोई भी वेरिएशन यहाँ पे देखने को मिलता है तो वो सारी चीजें यहाँ पे आपको जो है रेड कलर के अंदर नंबर्स देखने को मिलने वाले हैं और इसके ऊपर आपकी आउटस्टैंडिंग डिमांड वगैरह जनरेट हो जाती है। अब गाइस इस डिमांड को कैसे रिजॉल्व करना है उसके ऊपर हम लोगों ने ये सेपरेट वीडियो बना रखा है और कभी भी डिमांड को जो है विदाउट किसी भी जो है टैक्स कंसल्टेंट के कंसल्ट किए बिना आपको जो है पे नहीं करना चाहिए, आपको डेफिनेटली उनकी हेल्प लेनी चाहिए। तो इसके ऊपर हम लोगों ने ये पूरा जो है डेडिकेट वीडियो यहाँ पे क्रिएट कर रखा है। गाइस इस तरह से आपको ग्रीन, ब्लू और रेड कलर के अंदर बेसिकली जो है इंटीमेशन लेटर के अंदर जो है सिग्नल देखने को मिल जाते हैं। ग्रीन और ब्लू के अंदर आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो रेड कलर है उसके अंदर आपको चेक करना पड़ेगा कि डिमांड यहाँ पे क्यों इशू हो रखी है और उसको आपको सिंपली तरीके से रिजॉल्व वगैरह करना पड़ेगा। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट से कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। और गाइस अगर आप लोग कंसल्टेंसी वगैरह बुक करना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.